हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sports With Ravishh. मैं हूँ आपके साथ रवीश बिष्ट और आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से भारत सीरीज को हार चुका है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे One-Day में भी भारत को हार का सामना करना पड़ा और आखिर इसकी वजह क्या रही, इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊँगा दोस्तों। लेकिन आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें। Sports With Ravishh के नाम से ही मेरा टेलीग्राम चैनल है, उसको भी सब्सक्राइब करें। रवीश बिष्ट वन के नाम से मेरी इंस्टाग्राम आईडी है और रैस टेन के नाम से मेरा ट्विटर अकाउंट है, वहाँ आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं सेकंड ओडीआई की, जो भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेला गया था पार्ल के बोलैंड पार्क में, और इस मुकाबले को हारने के साथ ही भारत ने सीरीज को भी गंवा दिया है। यानी कि अगर साउथ अफ्रीका दौरे की बात की जाए तो भारत ने दो टेस्ट मैच और उसके बाद ये दो One-Day भी गंवा दिए हैं, यानी कि बैक टू बैक चार मुकाबलों में भारत को हार का सामना करना पड़ा है। टॉस भारत ने जीता था, पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। भारत ने बनाए थे दो सौ सत्तासी रन। इसमें जो यूजफुल कंट्रीब्यूशन आया दोस्तों वो था विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत की तरफ से, जिन्होंने पिचासी रन बनाए थे। इसके अलावा दोस्तों अगर बात की जाए केएल राहुल की, तो उन्होंने भी पचपन रनों की पारी खेली थी, लेकिन ये पारी काफी धीमी रही थी। इसके बाद दोस्तों रेस्क्यू करने के लिए आए शार्दुल ठाकुर, जिन्होंने चालीस नाबाद रन बनाए और रविचंद्रन अश्विन ने भी पच्चीस नाबाद रनों की पारी खेली और भारत दो सौ सत्तासी रन बनाने तक कामयाब हो पाया। इस मैच की अगर बात की जाए तो विराट कोहली बहुत अनफॉर्चुनेट रहे, वो अपना खाता भी नहीं खोल पाए। वहीं श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर भी बड़ी पारी नहीं खेल सके। तो दोस्तों जब साउथ अफ्रीका बैटिंग करने उतरी तो ऐसा लग रहा था कि भारत के जो गेंदबाज हैं वो नकेल कस देंगे और भारत इस मुकाबले को जीतकर सीरीज को बराबर कर देगा। लेकिन यानेमन मलान और उसके साथ क्विंटन डी कॉक ने एक बहुत मजबूत आधारशिला रख दी, एक प्लेटफॉर्म बहुत मजबूत रख दिया साउथ अफ्रीका के लिए। इक्यानवे रन मलान ने बनाए, क्विंटन डी कॉक ने भी अर्धशतक लगाया और उसके बाद साउथ अफ्रीका के लिए काम बहुत ही आसान कर दिया और सात विकेट से साउथ अफ्रीका ने इस मैच को अपने नाम कर लिया। दोस्तों भारत की तरफ से अगर गेंदबाजी की बात की जाए तो भुवनेश्वर कुमार काफी ज्यादा एक्सपेंसिव गेंदबाज साबित हुए। वहीं रविचंद्रन अश्विन भी कोई छाप नहीं छोड़ पाए दोस्तों। बुमराह और यूजी चहल ने अच्छी गेंदबाजी की, उनको विकेट भी मिला। लेकिन अगर उसके अलावा देखा जाए तो वेंकटेश अय्यर, जिनको कि ऑलराउंडर कंसीडर किया जा रहा है और जिनको पहले ओडीआई में केएल राहुल ने बॉल नहीं करवाने दी थी, बॉल नहीं करवाई थी उनसे, और उनकी काफी आलोचना भी हुई थी। सेकंड ओडीआई में केएल राहुल ने वेंकटेश अय्यर से भी गेंदबाजी कराई, लेकिन इसका भी कोई फायदा भारत को मिलता हुआ नजर नहीं आया। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो दोनों ओडीआई में भारत की परफॉर्मेंस ऐसी थी नहीं कि भारतीय टीम जीतना डिजर्व करती। और अब यह बड़ा सवाल है कि भारत के ऊपर क्लीन स्वीप का खतरा मंडरा रहा है दोस्तों। तो भारत की परफॉर्मेंस दोनों ओडीआईज में बिल्कुल भी अच्छी नहीं रही। खासकर सबसे ज्यादा आलोचना के घेरे में आ गए अब कप्तान केएल राहुल, जिन्हें भारत के फ्यूचर कैप्टन के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन राहुल की कप्तानी दोस्तों ऐसी लग रही है जिसमें कोई एनर्जी नहीं है, ना जिसमें कोई जोश नजर आ रहा है। ऐसे में क्या केएल राहुल जो है उनको आगे भारत के जो सिलेक्टर हैं फ्यूचर कैप्टनसी के लिए कंसीडर करेंगे या नहीं करेंगे, ये अपने आप में एक बड़ा क्वेश्चन मार्क यहां पर लग गया है।
अब दोस्तों ये देखना पड़ेगा कि थर्ड ओडीआई में भारतीय टीम क्या कुछ बदलाव करेगी, इस प्लेइंग इलेवन के साथ कुछ चेंज करेगी। डेफिनेटली भारत को करना चाहिए। दोस्तों आपको हार की सबसे बड़ी वजह क्या लग रही है और क्या आप चाहते हैं कि थर्ड ओडीआई में क्या चेंजेस होने चाहिए, प्लीज कमेंट सेक्शन पर जाकर कमेंट जरूर करें।